क्या सरकार अब कुछ चंद गिने चुने गधों के protest करने पे चलेगी?
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष, आप देखते हैं THE QUESTIONHourBharat। अभी जो farmer protest चल रहे थे, जो जिन तीन कानूनों को सरकार लाई और किसानों के हित में, ऐसा सरकार का कहना कि किसानों के हित में हम ला रहे हैं और किसानों के हित में ही हम हटा रहे हैं, protest देख के सरकार बैक ऑफ कर गई, ऐसा कहा भी जा सकता है, चाहे पॉलिटिकल रीज़न हो चाहे जो भी रीज़न हो, उसको हम बाद में देखते हैं। बात गई सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट ने एक पैनल बनाया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जांच करके बताइए कि क्या सीन है, अच्छा है बुरा है, कौन समर्थन कर रहे हैं कौन विरोध में, रियलिटी क्या है, किस हद तक ये अच्छा है और किस हद तक जनता के लिए, किस हद तक farmers इसके साथ हैं, क्या आबादी है उनकी। पता चला कि छियासी प्रतिशत फार्मर ग्रुप्स सपोर्ट करते हैं इन तीन कानूनों को, जो कि हटा दिया गया है। अब मुद्दा यह है, एक इतना बड़ा नंबर, मतलब बहुत बड़ी तादाद में लोगों को फेवर करने वाला कानून जो कि चला गया, उनका क्या होगा अब, उन लोगों का जिनको इससे बेनिफिट होता। पहली चीज़ सवाल ये। दूसरी चीज़, अगर डिसीजन ये था तो और पहले क्यों नहीं कोर्ट ने सामने रखा। तीसरी चीज़, क्या सरकार अब कुछ चंद गिने चुने गधों के protest करने पे चलेगी जिसमें खालिस्तानी एलिमेंट है, जिहादी एलिमेंट है, पॉलिटिकल एलिमेंट है, एंटी INDIA एलिमेंट है, उनके ऊपर चलेगी? बिचौलियों का, ठेकेदारों का, दलालों का, इनका इन्वॉल्वमेंट है तो इनके ऊपर चलेगी सरकार? मुझे सरकार जवाब दे, और सरकार के वो समर्थक जो चुप रहते हैं, कब पूछेंगे कि क्या ये चलाएंगे सरकार। तीसरी चीज़, yogendra yadav का इंटरव्यू में कहना है कि हमने कोशिश तो पूरी की पिच तैयार करने की फार्म protest के चक्कर में कि भाजपा को गिरा सकें, सरकार बदल सकें। अब अखिलेश यादव कुछ नहीं उखाड़ पाए तो हमारी क्या गलती है, हम थोड़ी डिसीजन मेकर, हम थोड़ी प्लेयर हैं, हम थोड़ी खेलने जाएंगे वहाँ पे, लेकिन हमने कोशिश की।
किसान आंदोलन की भूमिका थी पिच तैयार करने की। पिच हमने तैयार की, हमने उस पर हैवी सा रोलर भी चलाया कि सीमर को, फास्ट बॉलर को मदद मिले विकेट उखाड़ने में, लेकिन बॉलिंग तो हमें नहीं करनी थी ना, बॉलिंग तो अखिलेश जी को ही करनी थी। और अगर वो योगी जी को आउट नहीं कर पाए तो खाली पिच बनाने वाले को न कहें, मामला बॉलिंग बैटिंग इन सब का है, अंततः खेल उनका है, खेल पार्टियों का है। हाँ, किसान आंदोलन की कोशिश में जरूर कमी रही होगी, लेकिन ये सोच लेना कि किसान आंदोलन का कोई असर नहीं हुआ, आप राजनीति के विश्लेषक हैं, आप बताइए, किसान आंदोलन के पीक पे पहुंचने से पहले उत्तर प्रदेश में ऑपोजिशन था भी? ऑपोजिशन के खड़े होने की हिम्मत नहीं थी तब तो। ये तो किसान आंदोलन है जिसके चलते खड़ा तो हुआ, लड़ा तो ऑपोजिशन, तो खड़ा तो कर दिया, जिताना हमारी जिम्मेवारी नहीं थी, आ, या कर सकते नहीं थे, आप ऐसा कहिए, शायद हराना तो जिम्मेवारी थी, हम नहीं कर पाए, जरूर कमी रही होगी, लेकिन हम इस मैच के मुख्य खिलाड़ी नहीं थे।
इसका मतलब ये था कि सब कुछ एक प्रोपेगेंडा था चुनाव के लिए कि चुनाव जीता जा सके, लेकिन उन सीटों पे तो कुछ खास असर, असर ही नहीं पड़ा।
कैसे? भाजपा फिर से पावर में आ रही है, योगी फिर से सीएम बन रहे हैं, क्या उखाड़ लिया? लेकिन देश का 1.7 लाख करोड़ का नुकसान जरूर कर दिया। उन जो जाम लगा, जो protest हुआ, जो छवि खराब हुई, जो इन्वेस्टमेंट आना था। तो मुझे अब सवाल कुछ लोगों से है। पहले वो लोग जो ये सोचेंगे, हो सकता है ये सोच रहे हों कि ये पैनल गलत है, भाजपा के ही लोग हैं, सुप्रीम कोर्ट भी भाजपा की फेवर कर रही है, पैनल ने जो डिसीजन दिया वो गलत था, मैनिपुलेटेड था, तमाम टंटे। दूसरे वो लोग जिनको लगता है कि फार्म लॉ वाकई में अगेंस्ट था, और अगर किसी कोने में लगता है कि सही था, लेकिन हमारे सिर्फ प्रोपेगेंडा के चक्कर में, भाजपा को हटाने के चक्कर में सारा नुकसान हुआ, तो जो किसानों का नुकसान हुआ उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? उनके इनकम की, उनके बिजनेस की, उनकी खेती की, उनके डेवलपमेंट की, उनकी ग्रोथ की, उनके एग्जिस्टेंस की जिम्मेदारी कौन लेगा? अगर इससे कुछ भला होता तो। मैं सरकार से सवाल है कि सुप्रीम कोर्ट के इस डिसीजन के बाद, पैनल के इस डिसीजन के बाद, क्या सरकार उन तीन कानूनों को वापस लाएगी? इसका जवाब जल्दी जल्दी दिया जाए। अगर कुछ कमियां थी तो उनको इम्प्रूव करके ही सही, क्या वापस लाएगी, और लाएगी तो कब लाएगी, क्या इम्प्रूवमेंट होंगी किसानों के साथ, वो क्या करने वाले हैं, जो भी है। मैं चाहता हूँ आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, इन लोगों को एक्सपोज करिए। आपने मुझे भी सुना, ओपिनियन भी सुना, yogendra yadav को भी सुना, डाटा भी देखा, कोर्ट का डिसीजन भी देखा। मैं चाहता हूँ इस वीडियो को शेयर करिए, अपना पॉइंट ऑफ व्यू कमेंट में बताइए, और अगली बार ऐसा ना हो कि दो दो कौड़ी के लोग डिसीजन मेकर ना बने, इसका आप ध्यान रखिए। जनता भी protest करे इन प्रोटेस्टर्स के खिलाफ। जय हिंद, वंदे मातरम।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।